Vanilla ice cream बनाने के लिए हम लेंगे 250 ml दूध। इसे गर्म करेंगे, उसमें चार चम्मच शक्कर डाल देंगे। आप शक्कर चाहे तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा कप नॉर्मल दूध में दो चम्मच Custard पाउडर डालकर उसे अच्छे से घोल लेंगे। ये वेनिला फ्लेवर वाला Custard पाउडर है। जब दूध में उबाल आ जाए तो ये Custard वाला दूध उसमें डालेंगे। गैस को स्लो कर देंगे और इसे हिलाते हुए पाँच मिनट तक पकने देंगे। पाँच मिनट बाद गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। अब एक ढक्कन वाले डिब्बे में इसे डालकर तीन घंटे तक इसे फ्रीजर में रख देंगे। तीन घंटे बाद इसे मिक्सी जार में घुमा लेंगे। आप चाहे तो इसे ग्राइंडर से भी अच्छे से फेंट सकते हैं। अब इसे एक डिब्बे में निकाल लेंगे और उस पर ड्राई फ्रूट्स डालकर ढक्कन बंद करके छः से सात घंटे के लिए फ्रीजर में रख देंगे। और ये हमारी ठंडी ठंडी Vanilla ice cream तैयार है।